यूट्यूब के सभी दर्शकों का स्वागत है हमारे YouTube channel the brilliant academy unique education पर। फ्रेंड्स, मेरा नाम है विजय कुमार और आज हम जो टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं उस टॉपिक का नाम है कंजंक्शन। फ्रेंड्स, ये जो हमारी पार्ट्स ऑफ स्पीच की जो सीरीज चल रही है उसका एक बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक है और ये जो इंग्लिश ग्रामर है उसके अंदर इसकी काफ़ी सिग्निफिकेंस है। इस टॉपिक के बारे में आ, कुछ भी पढ़ने से पहले मैं चाहता हूँ कि आप लोग, अगर आपने अब तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को भी दबा दें ताकि आपको इसकी जो लेटेस्ट वीडियोज़ हैं उनकी नोटिफिकेशन मिलती रहे और इसके जो बाकी वीडियोज़ हैं उनको भी आप देखें, सीखें, मैक्सिमम शेयर करें। फ्रेंड्स, इस जो टॉपिक के अंदर हम पढ़ेंगे वो इम्पोर्टेंट चीज़ें कुछ इस प्रकार है कि भाई Conjunctions क्या होते हैं, कहाँ काम में लिए जाते हैं, क्या इंपॉर्टेंस है इसकी, कितने प्रकार के होते हैं, उन अलग-अलग प्रकार को अपन डिस्कस करेंगे, डिटेल में इनके बारे में पढ़ेंगे। तो सबसे पहले जब हम बात करते हैं कंजक्शन की डेफिनेशन के बारे में कि कंजक्शन क्या होता है। कंजक्शन की कुछ परिभाषा इस प्रकार है। Conjunctions are the words that links other words, phrases, clauses और sentences together. Conjunctions क्या काम में आते हैं? Conjunctions वो शब्द होते हैं या शब्दों के जोड़े होते हैं, सिंगल वर्ड भी हो सकता है, पेयर भी हो सकता है, जो कि किसको जोड़ने के काम में लिए जाते हैं? वर्ड्स को जोड़ने में काम में लिए जाते हैं या फिर फ्रेजेस को जोड़ने में काम में लिए जाते हैं, क्लॉजेज को जोड़ने में काम में लिए जाते हैं या फिर सेंटेंसेस को जोड़ने में काम में लिए जाते हैं। ठीक है, इसके एग्जाम्पल देखते हैं अपन। जैसे फर्स्ट सेंटेंस देखिए, फर्स्ट सेंटेंस कहता है I take tea and biscuits in the breakfast. ये एक सिंगल सेंटेंस है और इस सिंगल सेंटेंस के अंदर दो अलग-अलग शब्द है, दो अलग-अलग नाउन है, जिनको जोड़ने का काम कर रहा है एक दूसरा वर्ड। उस वर्ड का नाम है एंड। सेंटेंस है I take tea and biscuits. ये एक दो अलग-अलग सेंटेंस भी हो सकते थे, I take tea और I take biscuits in the breakfast. लेकिन यहाँ पे जो दो अलग अलग वर्ड्स थे, टी और बिस्किट्स, उनको इस सेंटेंस में जोड़ने का काम किया है। कौन से शब्द ने किया है? वो है एंड। टी एक नाउन है और बिस्किट्स भी एक नाउन है। वैसे देखा जाए तो ये एक सेंटेंस के अंदर दो अलग अलग शब्द हैं और इनको जोड़ा एंड ने। तो एंड यहाँ पे क्या हो गया? एंड यहाँ पे हो गया कंजक्शन। I hope ये चीज़ समझ में आई होगी। सेकंड सेंटेंस देखिए, I would like to thank you for this lovely gift. अब ये जो सेंटेंस है इसके अंदर this lovely gift, this lovely gift जो ये पार्ट है ये एक फ्रेज है। This lovely gift ये जो पार्ट है ये एक फ्रेज है और इस फ्रेज को सेंटेंस का जो बाकी पार्ट है उससे जोड़ने में कौन मदद कर रहा है, कौन हेल्प कर रहा है? फॉर। पहले सेंटेंस क्या था? I would like to thank you, मैं आपको धन्यवाद देना चाहूँगा। किस चीज़ के लिए? This lovely gift. तो ये जो this lovely gift ये जो पार्ट है ये पार्ट है आपके एक फ्रेज, और इस फ्रेज को सेंटेंस का जो अदर पार्ट है उससे जोड़ने में कौन मदद कर रहा है? वो मदद कर रहा है यू। तो यू यहाँ पे क्या हो गया? यू यहाँ पे एक कंजक्शन हो गया। ठीक है, आगे चलते हैं। Everyone enjoyed the fishing trip although no one caught any fish. अब वैसे देखा जाए तो इसको अपन काउंट कर सकते हैं कि दो डिफरेंट सेंटेंसेज है, और दूसरी तरफ देखा जाए तो no one caught any fish ये एक क्लॉज है, एक डिपेंडेंट क्लॉज है जो कि इस दूसरे वाले सेंटेंस पे डिपेंड करता है। Everyone enjoyed the fishing trip, हर किसी ने जो ये फिशिंग की जो ट्रिप थी, मछली पकड़ने गए थे, उस ट्रिप को उसका एंजॉय किया, उसको आनंद उठाया, लेकिन किसी को भी फिश नहीं मिली, कोई भी फिश को पकड़ नहीं पाया। तो ये जो no one caught any fish ये जो पार्ट है, इस पार्ट को सेंटेंस का जो ये बाकी हिस्सा है इसको जोड़ने में कौन हेल्प कर रहा है? ऑल दो। तो यहाँ पे ऑल दो क्या हो गया? ऑल दो एक क्या हो गया? कंजक्शन हो गया। And the last but not the least, my name is Tom and I like dogs. अब यहाँ पे दो अलग अलग थिंकिंग्स है, दो अलग अलग सेंटेंसेज है, और इन दो अलग अलग सेंटेंसेज को जोड़ने में कौन काम सहायता कर रहा है, कौन किस वर्ड को अपन काम में ले रहे हैं, वो वर्ड है अपना and. My name is Tom, I like dogs. दो डिफरेंट सेंटेंसेज है, इनको जोड़ने में हम काम में ले रहे हैं एंड को। Then the word and will be a conjunction. I hope definition क्या है, डेफिनेशन ये है कि भाई conjunctions are the words that link other words, phrases, clauses और सेंटेंसेस टुगेदर। ये जोड़ने का काम करता है, वर्ड्स को जोड़ सकता है, फ्रेजेस को जोड़ सकता है, क्लॉजेस को जोड़ सकता है एंड सबसे लास्ट में सेंटेंसेस को भी जोड़ सकता है। ये जो जोड़ने का काम है, ये काम होता है अपने Conjunctions का। I hope आपको ये चीज़ समझ में आई होगी। फिर आगे चलते हैं अपन, जो अपने पास नेक्स्ट चीज़ है वो है why do we need to use conjunctions. भाई Conjunctions यूज करने की ज़रूरत क्यों पड़ती है? हम बात कर रहे हैं कंजक्शन यूज करने की ज़रूरत क्यों पड़ती है। देखो अपन इसको, इसके बारे में कुछ भी हाई फाई पढ़ने से पहले अपन एक बेसिक चीज़ पढ़ते हैं। जैसे मैंने ये दो सेंटेंस लिखे हैं, इन सेंटेंस को ही पढ़ लेते हैं अपन। I like cooking एक सेंटेंस है, I like eating एक और सेंटेंस है, I don't like washing dishes afterwards ये एक अलग सेंटेंस है। ध्यान से देखिए, I like cooking, मैं कुकिंग पसंद करता हूँ। I like eating, मुझे खाना भी पसंद है। I don't like washing dishes afterward, लेकिन मुझे इसके बाद में जो डिश धोनी है वो चीज़ मुझे पसंद नहीं है। तो ये तीन अलग-अलग सेंटेंस लिखे हैं, ठीक है। अब ये जो सेंटेंसेज है ये एक ही आइडिया को शो कर रहे हैं। अगर देखा जाए तो ये कंटिन्यूअस बात है, लेकिन क्योंकि अपन ने यहाँ पे बिना किसी वर्ड को प्रयोग करते हुए अपने छोटे-छोटे सिंपलिस्टिक सेंटेंस लिखे हैं, ठीक है। लेकिन इससे क्या है, जो अपनी एक्सप्रेशन है, जो अपने बोलने का तरीका है, ये एक, ये एक चॉपीनेस आ जाती है अगर अपन अलग-अलग सेंटेंस यूज़ करते हैं, ठीक है। तो इन अलग-अलग सेंटेंसेस के बजाय अपन कॉम्प्लेक्स सेंटेंस बनाए, एलिजेंट सेंटेंस बनाए, उस काम में अपने आते हैं Conjunctions. इन्हीं सेंटेंसेस को मैं लिख सकता हूँ, I like cooking and eating but I don't like washing dishes afterwards. कि भाई मुझे खाना पकाना और खाना तो पसंद है, लेकिन उसके बाद में मुझे जो बर्तन है, जो झूठे बर्तन है वो धोने मुझे पसंद नहीं है। तो ऑल इन ऑल ये कहना क्या चाहता है, ये कहना ये चाहता है कि विदाउट Conjunctions, अगर हमने Conjunctions काम में नहीं लिए तो you would be forced to express every complex idea in a series of short simplistic sentences. मुझे यहाँ पर अपना जो आइडिया था उसको बताने के लिए छोटे-छोटे बिल्कुल साधारण साधारण सेंटेंसेज यूज करने पड़े। तो इससे अपनी राइटिंग एंड स्पीकिंग दोनों की दोनों जो चीज़ें हैं वो बहुत ही सिंपल नज़र आती है। और इसमें है जो अलग-अलग अपने को मल्टीपल छोटे-छोटे सेंटेंस यूज करने से अपना जो राइटिंग है उसमें चॉपीनेस आ जाती है। इससे बचने के लिए हम इन छोटे-छोटे मल्टीपल सेंटेंसेस को एक कॉम्प्लेक्स आइडिया में जोड़ते हैं Conjunctions की मदद से। इसीलिए Conjunctions काम में लिए जाते हैं। यहाँ तक ये चीज़ समझ में आती है अपने को। चलिए आगे बढ़ते हैं।
नेक्स्ट जो चीज़ है वो है टाइप्स ऑफ Conjunctions, कि भाई Conjunctions कितने प्रकार के होते हैं। वैसे तो बहुत सारी चीज़ें हैं, मैंने इसको बिल्कुल शॉर्ट रखा है, बिल्कुल छोटे तरीके से अपने सिंपल तरीके से समझ सकते हैं। आप अपनी स्कूलिंग में आपने पढ़े होंगे कि Conjunctions तीन प्रकार के हैं, मैं यहाँ पर आपको चार प्रकार के Conjunctions बताऊंगा। चार प्रकार से कैसे हैं अपने को समझ में आ जाएगा, ज़रा देखते हैं। सबसे पहले है कोऑर्डिनेटिंग कंजक्शन, फिर है सबऑर्डिनेटिंग कंजक्शन, फिर है कोरिलेटिव Conjunctions और लास्ट में है कंजंक्टिव एडवर्ब्स। तो सबसे पहले बात आती है कोऑर्डिनेटिंग Conjunctions की। ये क्या होते हैं? ये ऐसे शब्द, ऐसे फ्रेजेज, ऐसे क्लोजेज को जोड़ते हैं जिनकी जो ग्रामेटिकल रैंक होती है एक समान होती है, उनकी ग्रामेटिकल स्ट्रक्चर है वो भी करीब करीब समान होती है। एक तरह के फ्लो के सेंटेंसेस को जोड़ने के लिए काम में लिए जाते हैं। दूसरी तरफ सबऑर्डिनेटिंग जो Conjunctions होंगे वो ऐसे दो सेंटेंसेस को, अ, डिनोट करेंगे जिनमें से एक सेंटेंस डिपेंडेंट होगा, मतलब वो दूसरे वाले सेंटेंस पे निर्भर नहीं है, जबकि जो दूसरा सेंटेंस है वो डिपेंडेंट होगा। डिपेंडेंट होने का मतलब हुआ कि उसका अर्थ तभी निकलेगा, उसको क्लियर कट अपन तभी समझ पाएंगे जब अपने पास दूसरा वाला सेंटेंस, जो पहले वाला सेंटेंस है वो हो। अगर वो इंडिपेंडेंट सेंटेंस नहीं होगा तो उस डिपेंडेंट सेंटेंस का कोई मतलब नहीं होगा। इसको अपन आगे डिटेल में पढ़ेंगे, ठीक है। इंडिपेंडेंट और डिपेंडेंट क्लोज को देखो, यहाँ पे दोनों के दोनों जो सेंटेंस कोऑर्डिनेटिंग के अंदर दोनों के दोनों जो सेंटेंसेस होंगे वो कैसे होंगे, डिपेंडेंट होंगे। अगर आप उनको अलग-अलग भी पढ़ समझने की कोशिश करोगे तो क्योंकि उनकी ग्रामेटिकल रैंक समान है इस वजह से उनको दोनों को आप अलग-अलग समझ सकते हो। लेकिन यहाँ पर जो दो सेंटेंस सबऑर्डिनेटिंग के अंदर जो दो सेंटेंस होंगे उनकी ग्रामेटिकल रैंक समान नहीं होगी, और क्योंकि वो समान नहीं होगी तो उनमें से एक डिपेंडेंट होगा, दूसरा इंडिपेंडेंट होगा, तो इनको जोड़ने का काम करेगा सबऑर्डिनेटिंग कंजक्शन। तीसरी तरफ आती है, अ, कोरिलेटिव कंजक्शन। तो कोरिलेटिव Conjunctions ऐसे Conjunctions होंगे, ऐसे Conjunctions जो पेयर्स में काम में ले जाते हो, ठीक है। ये जो पे एक सिंगल वर्ड नहीं होगा, इसमें जोड़ा होगा कंजक्शन का, इनको आसानी से समझ सकते हैं, ये बहुत आसान है, ठीक है। और जो लास्ट आता है अपने वो है कंजक्टिव एडवर्ब, जो अपन ने कहीं भी पहले नहीं पढ़े हैं या पढ़े हैं तो इतने डिटेल में नहीं पढ़े हैं। ये एस इनके ये भी बिल्कुल सिंपल है, इसको आप ऐसा समझ लो कि ये इन्हीं में से कोई ना कोई कंजक्शन है, पर इनको थोड़ा अलग लिखा है अपन ने। ये एक क्लोज को इनको स्पेसिफिकली काम में लिया जाता है, एक क्लोज को दूसरे क्लोज से जोड़ने के लिए। तो इनको अभी अपन डिटेल में पढ़ेंगे। ये तो एक छोटा सा समराइजेशन था कि कंजक्शन कितने प्रकार के होते हैं, कैटेगरी में बांटा है, चार प्रकार के Conjunctions होते हैं। अब आगे बढ़ते हैं अपन।
सबसे पहली बारी आती है कोऑर्डिनेटिंग Conjunctions की। तो भाई कोऑर्डिनेटिंग Conjunctions क्या होते हैं ये अपन ने पहले पढ़ लिया था। इक्वल ग्रामेटिकल रैंक के सेंटेंसेस को जोड़ने में जो Conjunctions काम में लिए जाते हैं वो होते हैं कोऑर्डिनेटिंग Conjunctions। इनमें गिनती के ही सात कंजक्शन इस कैटेगरी में रखे हुए हैं और है भी बहुत आसान। इनको आप इन एक शॉर्ट टर्म, ये जो एक एक्रोनिम है, इससे आप समझ सकते हो। फैन बॉयज़, ये क्या है? फैन बॉयज़, ये इसका एक शॉर्ट टर्म है जिसके थ्रू आप इसको याद रख सकते हो आसानी से। कौन सी देखो, F stands for for, A stands for and, N stands for nor, B stands for but, O stands for or, Y stands for yet and S stands for so. ठीक है, ये आ गया एफ से फॉर, एस से एंड, एन से नॉर, बी से बट, ओ से और, वाई से येट एंड लास्ट में एस का मतलब सो। तो इनको अपन थोड़ा सा डिटेल में पढ़ लेते हैं। एफ मतलब फोर, तो कोऑर्डिनेटिंग कंजक्शन में जो सबसे पहला कंजक्शन है वो है फॉर। किस काम में लिया जाता है? एक्सप्लेन्स रीजन और पर्पज। मेन जो एफ ओ आर फोर, ये जो कोऑर्डिनेटिंग कंजक्शन है, इसका जो मेन काम है, जो सबसे मेजर काम है, वो है कि ये दो ऐसे सेंटेंसेस को जोड़ेगा जिसमें सेकंड जो सेंटेंस होगा वो आपके रीजन शो करेगा। आप ऐसा समझ लो कि आप इस फोर को बिल्कुल यूज कर रहे हो because की तरह, इस फोर को आप यूज कर रहे हो because की तरह। कोई भी ऐसा सेंटेंस है जिसमें because आ रखा है, उसमें आप फोर को रिप्लेस, उस, उस because को आप फोर से रिप्लेस कर सकते हो। ठीक है, रीजन शो करने में काम आता है, पर्पज शो करने में काम आता है। दूसरी तरफ चलते हैं, एंड। एंड का क्या काम होता है? एंड का सीधा साधा काम होता है एडिशनली अगर कुछ बताना हो तो। एक चीज़ में जब कोई दूसरी चीज़ ऐड करनी हो, adds one thing to another, एक चीज़ के अंदर जब कोई दूसरी चीज़ ऐड करनी हो तो आप वहाँ पर एंड नाम का जो कंजक्शन है वो आप काम में लेते हो। तीसरा कंजक्शन नॉर। वैसे तो नॉर का जो सबसे मेन काम है वो नीदर के साथ इसको काम में लिया जाता है, जो कि एक कोरिलेटिव कंजक्शन है, लेकिन नॉर को एक सिंगल टर्म के रूप में भी यूज किया जा सकता है। किस काम में आ, किस तरीके से काम में लिया जाता है इसको? इसको जब भी कोई अल्टरनेटिव निगेटिव आइडिया आपको यूज करना हो, विकल्प दर्शाना हो, लेकिन किस प्रकार का विकल्प हो, नेगेटिव विकल्प हो, ठीक है, मतलब ना ही के रूप में, केवल ना ही, नीदर ना हो, केवल नोर का प्रयोग हो, उसको काम में लिया जाता है। कोई पहले से ही एक कोई नेगेटिव आइडिया दे रखा होगा आपको, और उस नेगेटिव आइडिया के साथ में एक अल्टरनेटिव नेगेटिव आइडिया आपको अगर और ऐड करना हो तो उसके लिए आप जो कंजक्शन यूज करते हो वो है नोर। अभी अपन इसका एग्जाम्पल भी देख लेंगे। बट, बट से क्या काम, बट को किस तरीके से काम में लिया जाएगा? बट को काम में लेने का बिल्कुल सिंपल तरीका है। पहले जो सेंटेंस बता रखा हो, पहले जो आइडिया दे रखा हो, उसके कॉन्ट्रेस्ट वाला, कॉन्ट्रेस्ट वाला अगर आइडिया अगर अपने को यूज करना हो तो वहाँ पे बट नाम का कंजक्शन काम में लिया जाता है। ऐसे ही और, और है वो नोर का उल्टा है, और जो है वो किसका उल्टा है, और है नोर का उल्टा। नोर का अल्टर, नोर का प्रयोग किया जाता था अल्टरनेटिव नेगेटिव आइडिया शो करने के लिए, जबकि और का होगा अल्टरनेटिव पॉजिटिव आइडिया शो करने के लिए, चॉइस शो करने के लिए। और उसके बाद में आता है येट। येट किस काम में लिया जाता है? येट का प्रयोग भी, अ, बिल्कुल बट की तरीके से होता है, ये भी कोई कॉन्ट्रास्टिंग आइडिया होता है, ठीक है। लेकिन इसका सबसे बढ़िया जो इसका जो सबसे मेन रूप है जो काम में लिया जाता है, किस प्रकार काम में लिया जाता है मेनली इसको, ये जो इसके जो फर्स्ट जो इससे जो पहले सेंटेंस आ रखा होगा उसका जो आइडिया होगा उसको लॉजिकली फॉलो करेगा ये जो पीछे जो आइडिया दे रखा हो। यहाँ पे एक वर्ड आया प्रीसीडिंग, प्रीसीडिंग वर्ड है वो एक नाउन है, प्रीसीड, प्रीसीड से काम में लिया जाता है। प्रीसीड के रूप का ही एक रूप है। प्रीसीड का मतलब कोई चीज़ जो पहले आती है, वर्ब के रूप में कोई चीज़ किसी चीज़ का किसी चीज़ से पहले आना। तो ये जो जिस सेंटेंस को जोड़, जिस सेंटेंस को जिस दूसरे वाले सेंटेंस से जोड़ेगा, जो पहले वाला सेंटेंस होगा उसको लॉजिकली फॉलो करेगा येट, ठीक है। ऐसे ही सो, सो का क्या होगा, इंडिकेट इफेक्ट, रिजल्ट और कॉन्सिक्वेंस। भाई, अ, जैसे because होता ना, because से आप उल्टा मान लो, because में क्या होता है, रिजल्ट पहले आता है, उसका रीज़न बाद में आता है। यहाँ क्या होगा, रीज़न पहले आ जाएगा और उसका इफेक्ट क्या पड़ा है ना, वो रिजल्ट क्या हुआ वो बाद में शो करेगा। सो बिल्कुल because की तरह से उल्टे हैं, ठीक है। सो और फोर को आप उल्टा मान सकते हो, ठीक है। नॉर और और को आप उल्टा मान सकते हो। तो ये तो कहानी हुई कोऑर्डिनेटिंग कंजक्शन, जो सात कंजक्शन है कोऑर्डिनेटिंग फैन बॉयज, जो इसका एक्रोनिम है, जो शॉर्ट वर्ड है, शॉर्ट फॉर्म है। फोर काम आएगा आपके रीजन शो करने के लिए, बिल्कुल बिकॉज की तरह। एंड काम में आएगा एडिशनली कोई आइडिया ऐड करने के लिए। नोर काम में आएगा अल्टरनेटिव नेगेटिव आइडिया देने के लिए। बट काम में आएगा कॉन्ट्रास्ट शो करने के लिए। और काम में आएगा पॉजिटिव अल्टरनेटिव आइडिया देने के लिए। ऐसे येट काम में आएगा कॉन्ट्रास्ट शो करने के लिए, लेकिन लॉजिकल फ्लो के अंदर, ठीक है। और ऐसे शो काम में आएगा इफेक्ट, रिजल्ट या कॉन्सिक्वेंस शो करने के लिए, ठीक है। यहाँ तक की बात कंप्लीट हो जाती है। आगे चलते हैं अपन इनके एग्जाम्पल्स देखते हैं। एग्जाम्पल्स से थोड़ा बेटर तरीके से समझ में आएगा। एग्जाम्पल्स देखिए।
आपको एग्जाम्पल समझ में, बिल्कुल आसानी से एग्जाम्पल से ये समझ में आ जाएंगे जो कोऑर्डिनेटिंग कंजक्शन है सात प्रकार के। फर्स्ट सेंटेंस देखो, ये एक बिल्कुल एक कहानी की तरह आपको समझ में आ जाएगा। I go to park every Sunday, I go to the park every Sunday for I for I love to watch the ducks on the lake. I go to the park every Sunday, मैं हर संडे को पार्क में जाता हूँ, मैं हर संडे को पार्क में जाता हूँ। For I love to watch the ducks on the lake. अब भाई देखिए, ये फॉर है ना, ये बिल्कुल because की तरीके से काम में लिया जाता है। आप इसकी जगह because रख लीजिए, एक ही बात है। I go to the park every Sunday because I love to watch the ducks on the lake. इस because की जगह आपने फॉर रख दिया, आपका because का जो वर्ड, ये जो because word है ये रिप्लेस हो गया। दोनों सेंटेंस हैं। पहला जो सेंटेंस है वो बता रहा है कोई फैक्ट, और उस फैक्ट का रीज़न क्या है वो सेकंड सेंटेंस बता रहा है, और इस फैक्ट और रीज़न को जोड़ने का काम कर रहा है for. I go to the park every Sunday, मैं हर संडे को पार्क में जाता हूँ। Because या फॉर, क्योंकि I love to watch the ducks on the lake, क्योंकि जो वहाँ की जो झील है उस झील के ऊपर जो झील में जो डक्स हैं, बतखें हैं, उनको देखना मुझे अच्छा लगता है, मैं पसंद करता हूँ। देखो, अच्छा लगना, उसके लिए वैसा वर्ड यूज करते हो लाइक, कोई चीज़ बहुत अच्छी लगती है तो आप उसको उस रिप्लेस कर सकते हो लाइक को लव से। ठीक है, आगे चलते हैं। तो फोर समझ में आ गया, ये इसका जो रीज़न है वो शो करेगा, तो अपने को यहाँ तक समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट चलते हैं। I watch the ducks on the lake and the shirtless man playing soccer. I watch the ducks, मैं डक्स को देखता हूँ। I watch the ducks, मैं डक्स को देखता हूँ ऑन the lake, झील पर। दूसरी तरफ सेकंड आइडिया है the shirtless man playing soccer. पहले जो बात कही कि मैं झील पर किसको देखता हूँ, मैं झील पर देखता हूँ, झील में देखता हूँ बतखों को, और क्या देखता हूँ, एडिशनली बता रहा है और क्या देखता हूँ, शर्टलेस मैन प्लेइंग सॉकर। किसको देखता हूँ, शर्टलेस मैन, बिना शर्ट के कुछ आदमी जो खेल रहे होते हैं वहाँ पे, सॉकर खेल रहे होते हैं। Soccer is like football, football है, फुटबॉल खेलते हैं, सॉकर खेलते हैं, मैं उनको देखता हूँ। तो देखो एक आइडिया था, मैं देखता हूँ, देखने की क्रिया का एक आइडिया था, मैं किसको देखता हूँ, झील में किसको देखता हूँ, बतखों को, और वहाँ पे ही पास में, तो ये एडिशनल आइडिया हुआ ना। एंड ने आपको क्या प्रोवाइड कराया, एंड ने आपको एक एडिशनल इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करवाई। ठीक है, नेक्स्ट चलते हैं।
I don't go for the fresh air nor for the ducks, I just like soccer. दूसरी तरफ अभी थोड़ा अलग है, I don't go for the fresh air, न तो मैं वहाँ फ्रेश हवा के लिए जाता हूँ, नॉर ना ही मैं जाता हूँ डक्स के लिए, ना ही मैं किसके लिए जाता हूँ, ना ही मैं जाता हूँ बतख के लिए। ना तो मैं जाता हूँ फ्रेश एयर के लिए, ठंडी हवा के लिए जाता हूँ ना तो मैं, और ना ही मैं जाता हूँ बतखों के लिए। ये एक नेगेटिव आइडिया था, I don't go for the fresh air, I don't go for the fresh air, ना तो मैं जाता हूँ ठंडी हवा के लिए, फ्रेश हवा के लिए, ना ही मैं जाता हूँ बतखों के लिए। तो पहला भी आइडिया जो था नेगेटिव आइडिया था, और उस नेगेटिव आइडिया को जो उस नेगेटिव आइडिया के साथ में एक और नेगेटिव आइडिया बताया गया। वो नेगेटिव आइडिया कौन सा था? फॉर द डक्स की, ना तो मैं जाता हूँ फ्रेश एयर के लिए, ना ही मैं जाता हूँ डक्स के लिए। तो नॉर जो वर्ड है वो अल्टरनेटिव नेगेटिव आइडिया ऐड करने के लिए आपको काम में आप काम में ले सकते हो। ये एक क्या है? कोऑर्डिनेटिंग कंजक्शन। आगे बढ़ते हैं। Soccer is entertaining in winter, soccer is entertaining in winter. Soccer अच्छा लगता है, कब अच्छा लगता है? In winter. Soccer कब अच्छा लगता है? सॉकर हमें आनंददायी लगता है जब सर्दियों का टाइम हो। But it's better in the heat of summer, लेकिन ये और भी बढ़िया लगता है, ये और भी अच्छा लगता है। कब अच्छा लगता है? जब ये हीट में, हीट गर्मी पड़ती है, गर्मी पड़ती है, कब गर्मी पड़ती है? समर में। समर ऋतु है ना, गर्मी तभी पड़ती है। समर के दौरान जब खूब गर्मी होती है तब ये और भी ज़्यादा अच्छा लगता है। देखो पहला आइडिया था आपके कि soccer is entertaining in winter. Soccer कब अच्छा लगता है? सॉकर आपको अच्छा लगता है जब विंटर हो, सर्दियाँ हो, लेकिन कॉन्ट्रास्ट है, लेकिन ये तो और भी ज़्यादा अच्छा लगता है, इससे उल्टा ज़्यादा अच्छा कब लगता है? जब ये गर्मियों का टाइम हो, ठीक है। बट यहाँ पे कॉन्ट्रास्ट शो करने के लिए काम में लिया गया है। अपन ने यहाँ कहा कि सर्दियों में अच्छा लगता है भाई, फिर कहा नहीं लेकिन गर्मियों में तो ये और भी अच्छा लगता है। तो आइडिया पहले वाले आइडिया के विपरीत आइडिया बताया गया है, कॉन्ट्रास्ट शो कर रहा है। नेक्स्ट चलते हैं, इसके बाद में आता है the man play on two teams, shirts और स्किन्स। जो आदमी है वो दो तरह की टीमों में खेलते हैं, शर्ट्स या तो शर्ट पहने हुए और स्किन्स या फिर बिना शर्ट के। स्किन्स का मतलब क्या हुआ? बिना शर्ट के। तो यहाँ पे अल्टरनेट है ना, विकल्प है। दो तरह की टीम में खेल सकते हैं लोग, आदमी दो तरह की टीम में खेल सकते हैं। एक टीम हो जाती है आपके शर्ट पहने हुए आदमियों की, शर्ट पहने हुए लोगों की, और दूसरी टीम हो जाती है स्किन्स की, मतलब बिना शर्ट वाले, शर्टलेस की। ठीक है, आगे चलते हैं। I always take a book to read, मैं अपने साथ हमेशा एक किताब ले जाता हूँ। यट फिर भी I never seem to turn a single page, लेकिन ऐसा लगता है कि मैं कभी भी एक पेज भी नहीं पलटता हूँ। ये लेकिन, ये यट बिल्कुल बट की तरह है, लेकिन इसमें जो सेकंड जो थॉट है ना, जो सेकंड आइडिया है कि I never seem to turn a single page, ये लॉजिकली जुड़ा हुआ उस किताब, उस फर्स्ट वाले आइडिया से, पहले वाले, पहले वाले आइडिया से लॉजिकली जुड़ा हुआ है। किताब तो ले जाता हूँ लेकिन एक भी पेज नहीं पलटता हूँ। यहाँ जो ले, लेकिन है वो कॉन्ट्रास्ट शो कर रहा है, लेकिन लॉजिकल कॉन्ट्रास्ट है। दोनों एक दूसरे को लॉजिकली एक दूसरे में विरोध विरोधाभास शो करता है ये येट। ठीक है, उसके आगे चलते हैं अपन। I am dating one of the players, वहाँ जो प्लेयर खेलते हैं मैं उनमें से एक के साथ डेट कर रही हूँ या कर रहा हूँ। ठीक है, क्योंकि मैं कर रही बोल रहा हूँ यहाँ पे, क्योंकि मैंने जो बताया है कि पीछे जो एग्जाम्पल दिए हैं उन एग्जाम्पल्स के मैंने जो प्लेयर बताए वो आदमी बताए हैं, तो मैं as a girl, as a woman, ठीक है, एज ए वुमन उस हिसाब से कह रहा हूँ। I am dating one of the players so I watch the soccer game each week. हर सप्ताह मैं सॉकर गेम देखता हूँ। किस लिए देखता हूँ? तो देखो फैक्ट पहले है, जो इफेक्ट है, इफेक्ट क्या है? इफेक्ट तो ये है, रिजल्ट तो ये है कि मैं डेट कर रहा हूँ। ठीक है, इसके अलावा I watch the soccer game each week, और इसीलिए ये इसीलिए मैं सॉकर का जो गेम है रोज़ाना देखता हूँ, हर वीक देखता हूँ, सॉरी। उसके बाद में I would like pizza और ए सलाद फॉर लंच, ये एक बड़ा सेंटेंस है। I would like, इसमें थोड़ा ज़्यादा एग्जाम्पल्स दिए हुए हैं, ज़्यादा कोऑर्डिनेटिंग Conjunctions के। I would like pizza और ए सैलेड फॉर लंच, इसको सैलेड बोलते हैं ना, इसका प्रोनाउंसिएशन है, प्रोनाउंसिएशन है salad. I would like pizza, मुझे पिज़्ज़ा अच्छा लगेगा या लगता है, और अ सैलेड या फिर मेरे को सलाद अच्छा लगता है फॉर लंच, लंच में। We needed a place to concentrate, हमें किस चीज़ की ज़रूरत पड़ती है, एक स्थान की जहाँ पे कंसंट्रेट करते हैं। So we packed up our things and went to the library. ठीक है, इसलिए हमने चीज़ों को पैक किया और हम कहाँ चले गए, लाइब्रेरी में चले गए। देखो फर्स्ट में ये जो बताया है आपके और, और आपके अल्टरनेट दे रहा है पिज़्ज़ा या सैलेड, या पिज़्ज़ा या सैलेड, और का काम अल्टरनेट शो करना। हमें किस चीज़ की ज़रूरत थी, हमें ज़रूरत थी कंसंट्रेट करने के लिए एक जगह की, इसलिए इसलिए हम कहाँ गए, इसलिए हमने, कारण तो ये हो गया, और उसके लिए जो कोई काम किया गया, हमने चीज़ों को पैक किया। एंड एंड एडिशनल इंफॉर्मेशन बता रहा है। चीज़ों को पैक करने के बाद में हम कहाँ गए, हम गए लाइब्रेरी के अंदर। ये बेसिक से एग्जांपल्स हैं कोऑर्डिनेटिंग कंजक्शन के। इसमें आपने ध्यान दिया होगा कि इसमें सेंटेंसेस को अगर आप अलग-अलग भी, दो जो सेंटेंसेस जुड़ रहे हैं उनको आप अलग-अलग पढ़ोगे तो भी आपको मीनिंग समझ में आ जाएगा। क्यों समझ में आ जाएगा? क्योंकि ये दोनों जो सेंटेंसेस हैं वो इक्वल ग्रामेटिकल रैंक के हैं, ग्रामेटिकल रैंक के हैं। नंबर एक चीज़, इक्वल ग्रामेटिकल रैंक के होने का मतलब क्या हुआ? उसका मतलब ये हुआ कि दोनों के दोनों सेंटेंसेस एक दूसरे से इंडिपेंडेंट हैं, स्वतंत्र हैं। एक सेंटेंस अपने अर्थ के लिए दूसरे सेंटेंस पे डिपेंड नहीं करता, और यही खासियत है आपके कोऑर्डिनेटिंग Conjunctions की। चलिए आगे चलते हैं। आगे जो हमारे पास चीज़ है वो है सबऑर्डिनेटिंग Conjunctions। सबऑर्डिनेटिंग Conjunctions क्या है? सबऑर्डिनेटिंग Conjunctions वो Conjunctions होते हैं जो एक इंडिपेंडेंट जो क्लॉज है या सेंटेंस है उसको दूसरे डिपेंडेंट सेंटेंस या क्लॉज से ऐड करता है, कनेक्ट करता है। ठीक है, देखो इसकी जो वैलिड जो परिभाषा है वो अपन देख लेते हैं। Subordinating conjunction always introduces a dependent clause. एक सेंटेंस जो दूसरे सेंटेंस पे निर्भर करता है, इस निर-, निर्भर करने वाले सेंटेंस को किस पे ट्राई करता है? एक ऐसा सेंटेंस जो इंडिपेंडेंट हो, जो कि स्वतंत्र हो, ए डिपेंडेंट क्लॉज। अब पढ़ते हैं कि डिपेंडेंट क्लॉज क्या होता है। Dependent clause is a group of words that can not stand alone as a complete sentence. Dependent निर्भर वाला जो, जो आश्रित क्लॉज है, जो ये वाक्यांश है, उपवाक्य है, जो आश्रित उपवाक्य है, ये आश्रित उपवाक्य ऐसा सेंटेंस होगा जो कि, अ, अपने अर्थ के लिए खुद अपना एक अर्थ नहीं दे सकता, अपना कंप्लीट सेंटेंस नहीं कह सकते उसको। डिपेंडेंट इसके उल्टे, इसके उल्टे डिपेंडेंट क्या होगा, वो अपने आप एक अर्थ दे सकता है, खुद में एक वो एक सेंटेंस है, कंप्लीट सेंटेंस है। ठीक है, अंग्रेजी के अंदर बहुत सारे सबऑर्डिनेटिंग Conjunctions हैं, जैसे देखो although, as, because, before, how, if, once, since, then, that, though, until, when, whenever, where, whether, while, why and the unending list. बहुत सारे सबऑर्डिनेटिंग Conjunctions हैं। ये वो मैंने लिस्ट दी है आपको, ये मैंने वो एग्जांपल्स दिए हैं जो कॉमनली अपने काम आते हैं, और भी हैं बहुत सारे, ठीक है, बट सबको यहाँ पे बता पाना पॉसिबल नहीं है। जो इम्पोर्टेंट है, जो अपने लिए ज़्यादा सिग्निफिकेंट रखते हैं, सिग्निफिकेंस रखते हैं, उनको मैंने यहाँ पे लिखा है, ठीक है। चलिए एक एक को पढ़ते हैं अपन, एग्जाम्पल देख लेते हैं, उनसे काफ़ी कुछ अपने को समझ में आ जाएगा। Because of him I learned how to start my own business. देखो अब आप कहोगे सर आपने आ, बताया कि because और फॉर एक जैसे हैं, तो ज़रूरत ही क्यों पड़ी दूसरे। देखो फॉर जो होता है वो बीच में ही आएगा 99.99% केसेस में, दो सेंटेंसेस को कनेक्ट करने के लिए आएगा। We can not start a sentence from the word for, with the word for. हम फॉर से सेंटेंस की स्टार्टिंग नहीं कर सकते ना, because से कर सकते हैं। Because of him, उसकी वजह से I learn, मैं सीखा how to start my own business, कि मेरा अपना बिजनेस कैसे शुरू करें। देखो अगर इस ऑफ हिम की अलग बात करें तो I learned how to start my own business, मैंने सीखा कि कैसे मैं अपना खुद का बिजनेस शुरू करूं। ये जो सेंटेंस है, ये जो सेंटेंस है, ये किस प्रकार का सेंटेंस है भाई? ये जो सेंटेंस है, ये सेंटेंस एक इंडिपेंडेंट क्लॉज है, ये एक इंडिपेंडेंट सेंटेंस है। और ये जो ऑफ हिम है, ये जो क्लॉज है, ये डिपेंडेंट है, इसका अपना कोई अर्थ नहीं निकलेगा। ऑफ हिम का क्या अर्थ निकलेगा? लेकिन जब इसको because से अपन जोड़ देते हैं, इस डिपेंडेंट, सॉरी इंडिपेंडेंट सेंटेंस से जोड़ देते हैं, ये तो डिपेंडेंट है, ये तो निर्भर है, आश्रित है, इसको जो आश्रित नहीं है उस सेंटेंस से जोड़ देते हैं तो इसका मीनिंग निकल जाता है। बस यही काम करता है कंजक्शन, सबऑर्डिनेटिंग Conjunctions यही काम करते हैं एक डिपेंडेंट सेंटेंस को एक इंडिपेंडेंट सेंटेंस से जोड़ने का, ठीक है। नेक्स्ट बढ़ते हैं अपन, आगे देखते हैं, आगे जो सेंटेंस है अपने पास उसकी बात करते हैं। Everything will fall into place if you start at the beginning. हर चीज, हर चीज अपनी जगह व्यवस्थित हो जाएगी, अपनी जगह आ जाएगी जब आप एकदम शुरुआत से शुरू करोगे। अगर आप बिगिनिंग से शुरू करोगे तो हर चीज़ अपनी जगह आ जाएगी, ठीक है। इसमें जो ये if you start at the beginning, तुम शुरुआत से शुरू करते हो, ये कोई लॉजिकल मीनिंग नहीं देता। लेकिन जब इसको इस everything will fall into place, सब कुछ ठीक हो जाएगा, सब कुछ अपनी जगह पे आ जाएगा, ये जो सब कुछ अपनी जगह पे आ जाएगा, इसका अपना अलग अर्थ है। लेकिन ये जो सेकंड सेंटेंस है, you start at the beginning, इसका अपना कोई अलग अर्थ नहीं है, ये मीनिंगफुल नहीं है। ठीक है, ये मीनिंगफुल कब बना? जब इसको आप इफ से जोड़ देते हो उस दूसरे वाले सेंटेंस से। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं, until you try you will never know. जब तुम, तुम ट्राई नहीं करोगे तब तक तुम्हें कुछ पता नहीं चलेगा। You will never know, तुम्हें कुछ पता नहीं चलेगा। ये जो सेंटेंस है ये स्वतंत्र सेंटेंस है, लेकिन अनटिल you try, जब तुम, तुम शुरू नहीं करते, ये एक डिपेंडेंट सेंटेंस है, डिपेंडेंट क्लोज है। इसका अर्थ कब निकलेगा? जब आप इसको जोड़ोगे, you will never know. और वो कनेक्टिंग वर्ड कौन सा है, वो कंजॉइन करने वाला, वो जोड़ने वाला वर्ड कौन सा है, वो वर्ड आपको मिलेगा अनटिल। ठीक है, I add a new entry to my gratitude journal when I wake in the morning. जब भी मैं जागता हूँ, I wake, wake in the morning, I wake in the morning, मैं सुबह जागता हूँ। ये कोई मीनिंगफुल सेंटेंस नहीं है, सभी जागते हैं, इसमें कोई मीनिंग नहीं है। लेकिन I add a new entry to my gratitude journal, मैं अपनी जो ग्रेटिट्यूड वाली, शुक्रिया करने वाली, जो thanks बोलने वाली जो मेरी जर्नल है, जो डायरी है, उसके अंदर मैं हर सुबह जब मैं जागता हूँ तब मैं एक नई एंट्री करता हूँ, एक नया सब, नया व्यक्ति जोड़ता हूँ, नया नाम जोड़ता हूँ, नई चीज़ जोड़ता हूँ। तो वहन इन दो सेंटेंस को जोड़ने में काम में लिया जा रहा है। एक सेंटेंस इंडिपेंडेंट है, दूसरा डिपेंडेंट है। ये तो हुआ इंडिपेंडेंट और ये दूसरा वाला जो सेंटेंस है ये कैसा हो गया, ये हो गया डिपेंडेंट। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। चलिए, as I write this letter I know I must say goodbye. I know I must say goodbye, it is a complete sentence in itself. ये खुद में एक कंप्लीट सेंटेंस है, लेकिन आई राइट this letter, ये मीन, ये सेंटेंस तो कंप्लीट, कंप्लीट सेंटेंस है, लेकिन ये जो this word है ये ऐड होने की वजह से इसका मीनिंग तभी आएगा जब इस दिस को इंडिकेट करने वाला जो, अ, जो रीज़न है, जो बात है, वो साथ में ऐड होगी। वो कब ऐड होगी? जब आप ये दूसरा वाला सेंटेंस देखोगे, I know I must say goodbye, मुझे पता है कि मुझे गुड बाय कह देना चाहिए, मुझे कहना पड़ेगा, जैसे ही मैं ये, जो ही मैं ये लेटर लिखता हूँ। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, life has been so happy since I move to Chile. जब मैं चिली में चला गया, चिली नाम की जगह पे चला गया, तब से लाइफ काफ़ी हैप्पी रही है, काफ़ी अच्छी रही है। ठीक है, ऐसे ही देखो, I can stay out until the clock strike twelve. ठीक है, तो यहाँ पे अनटिल है, इन दो सेंटेंस को जोड़ रहा है। तो अब आपको समझ में आ गया होगा कि because, इफ और when, as, since और ये अनटिल, ये क्या है? ये हो गए आपके सबऑर्डिनेटिंग Conjunctions. चलिए आगे बढ़ते हैं। अब बारी आती है कोरिलेटिव Conjunctions की। मैंने पहले ही बताया आपको कोरिलेटिव Conjunctions वो Conjunctions है जो काम में लिए जाते हैं पेयर्स के रूप में। किस रूप में काम में लिए जाते हैं? जोड़े के रूप में काम में लिए जाते हैं। ठीक है, जोड़े के रूप में कैसे काम में लिए जाते हैं? जैसे एग्जाम्पल्स देखो, बोथ एंड, जैसे एग्जाम्पल है both and, not only but also, either or, neither nor, whether or. ठीक है, ये चीज़ समझ में आई आपको, है ना? तो और इसके अलावा टू टू भी, टू टू भी है। ये सब पेयर्स में काम में लिए जाते हैं, सिंगल यूज नहीं आते, ये पेयर्स काम, पेयर्स के रूप में काम में लिए जाते हैं, इसलिए ये कोरिलेटिव Conjunctions हैं। इसकी, अ, अपन पढ़ लेते हैं एक बार, मोटा मोटी इसकी परिभाषा देख लेते हैं। कम इन पेयर्स किस, किसमें आते हैं? ये आते हैं आपके जोड़ों के अंदर, पेयर्स में आते हैं। And you have to use both of them in different places in a sentence to make them work. और ये तभी काम करेंगे, और ये तभी काम करेंगे जब ये पेयर के रूप में यूज किए जाएँगे, लेकिन सेंटेंस में डिफरेंट प्लेसेस पे यूज किए जाएँगे, अलग-अलग जगह पे यूज किए जाएँगे। देखो इसका एक छोटा सा बता देता हूँ मैं आपको। जैसे एक है सो that और एक है सो that, दोनों कंजक्शन है, लेकिन ऊपर वाला ये जो कंजक्शन है ये सबऑर्डिनेटिंग कंजक्शन है और ये जो कंजक्शन है ये कोरिलेटिव है। क्यों? क्योंकि ये पूरा एक साथ आता है और ये एक साथ काम में नहीं लिया जा सक-, नहीं लिया जा सकता, मतलब एक सेंटेंस में ये डिफरेंट प्लेसेस पे आएँगे। ठीक है, और इसके अलावा और क्या काम की चीज़ हो सकती है? इसके अलावा ये है कि ये भी जो, अ, ग्रामेटिकली जो इक्वल हैं, सेम रैंक के हैं, उन नाउन्स को जोड़ता है। ठीक है, या उन टर्म्स को जोड़ता है। जैसे कि अगर एक नाउन के बाद में, अ, सॉरी, अ, एक नाउन के पहले, if a noun follows both, ठीक है, एक नाउन अगर बोथ के बाद में आती है तो उसके बाद में क्या आना चाहिए? दूसरी जो नाउन है वो भी वो आनी चाहिए आपके एंड के बाद में, रैंक बराबर होनी चाहिए। एग्जाम्पल से बेटर समझ में आएगा, देखते हैं अपन। I want either the pink sofa और द पर्पल वन। ठीक है, इधर, इधर के बाद में पिंक सोफा नाउन है, और द पर्पल वन, ये भी नाउन है। ईदर के बाद में नाउन आई तो और के बाद में नाउन आनी ही होगी, अदरवाइज ये करेक्ट नहीं हो पाएँगे, ग्रामेटिकली करेक्ट नहीं हो पाएँगे। और दूसरी चीज़ जो नोट करने लायक है वो ये कि जोड़ा है, ये एक जोड़ा है लेकिन अलग-अलग जगह पे यूज किया जाएगा। सेंटेंस के अंदर इधर कहीं आया है और कहीं आया है, ठीक है, कि भाई या तो मुझे पिंक वाला सोफ़ा चाहिए या मुझे पर्पल कलर वाला सोफ़ा चाहिए। ऐसे ही अपन दूसरे sentence, I will study both English literature and art history. तो देखो बोथ के बाद में क्या आया, इंग्लिश लिटरेचर आया, तो एंड के बाद में भी एक कोई ना कोई नाउन तो आएगी ही। I will study, मैं पढ़ूँगा, अध्ययन करूँगा, बोथ इंग्लिश लिटरेचर अंग्रेजी साहित्य भी पढ़ूँगा, आर्ट हिस्ट्री कला का जो इतिहास है वो भी पढ़ूँगा, ठीक है, समझ में आया। ऐसे ही आगे बढ़ते हैं। I did not know whether, I didn't know whether you, uh, would want milk और cream, so I grabbed both. मुझे नहीं पता था कि भाई तुम्हें क्या चाहिए, मिल्क चाहिए या क्रीम चाहिए, ठीक है। वेदर और तुम्हें क्या चाहिए, या तो तुम्हें मिल्क चाहिए, चाहे तुम्हें मिल्क चाहिए चाहे क्रीम चाहिए, ऐसी स्थिति में मैं दोनों ले आया, तो वेदर और। ऐसे ही why do you want to visit neither Ireland nor Scotland, neither के बाद में कंट्री का नाम, तो नॉर के बाद में भी कंट्री का नाम। ग्रामेटिकली रैंक, अ, इनकी जो ग्रामेटिकल इक्वल रैंक है इनकी, ठीक है, ना तो ना ही, ठीक है। I took not only the pink sofa but also the Tiffany lamp, ये कोई लैम्प का प्रकार है। मैंने ना केवल पिंक सोफा लिया बल्कि मैंने ये लैम्प भी लिया, not only but also. Very easy, बहुत आसान है ये coordinate, uh, sorry correlative conjunction use करना, समझना। अब कंजक्टिव एडवर्ब की बात करते हैं, ये नई चीज़ है। कंजक्टिव एडवर्ब क्या होती है? The function of a conjunctive adverb is much like a coordinating conjunction. बिल्कुल ये किस तरीके से होता है, कोऑर्डिनेटिंग कंजक्शन के जैसे होता है। दोनों का दोनों का जो काम होता है वो इंडिपेंडेंट स्वतंत्र क्लोजेस को जोड़ने का काम होता है। फर्क कहाँ होता है, थोड़ा इनका जो राइटिंग होती है, इनको जो लिखने का तरीका होता है वो थोड़ा अलग होता है। कंजक्टिव एडवर्ब है उसके, अ, जस्ट पहले कोई ना कोई सेमी कोलन आएगा और उसके बाद में चांस रहेगा कोमा आने का, ठीक है। सेमी कोलन कुछ ऐसा होता है, ऐसा, ठीक। ये तो है कोलन, ये जो मैंने साइन बनाया है ये तो है कोलन, ये नहीं है, ये, अ, स्किप हो गया।
ये कोलन, ये ये सेमी कोलन ठीक से नहीं बन रहा, ये बन गया अपने, ये ये हो गया अपने सेमी कोलन, ठीक है। वो विसर्ग होता है जिसमें दो डॉट होते हैं, इसमें ऊपर एक सिंगल डॉट होता है, एक टाइटल होता है, उसके नीचे कोमा होती है, वो सेमी कोलन है, ठीक है। अब जो कॉमनली यूज की जाती है कंजक्टिव एडवर्ब्स वो कुछ इस प्रकार की है, देखो ऑल्सो, बिसाइड्स, कॉन्सिक्वेंटली, ऑल्सो यानी भी, बिसाइड्स के अलावा, कॉन्सिक्वेंटली परिणाम स्वरूप, फाइनली, फाइनली आखिरकार अंत में, हाउएवर फिर भी, इंडीड वास्तव में, इंस्टेंट के बजाय, लाइकवाइज ठीक ऐसे ही, मीनवाइल उसी दौरान, नेवरदलेस तथापि फिर भी, अदरवाइज अन्यथा, ऑन द अदर हैंड दूसरी तरफ, दूसरी साइड, इन कॉन्ट्रास्ट इसका उल्टा, देयरफॉर इसलिए, इनफैक्ट वास्तव में, इन एडिशन टू के अलावा। ये बहुत ही कॉमनली जो यूज की जाती है। और रियलिटी तो ये है कि ये बहुत काम आती है, अपनी राइटिंग को बे-, बेटर बनाती है, सेंटेंसेस को ऐड करने में काम आती है। कई देखो कोऑर्डिनेटिंग कंजक्शन तो कितने हुए, सात कोऑर्डिनेटिंग कंजक्शन है, ठीक है। उन सात को तो वो सात प्रकार के आइडिया बता सकते हैं, लेकिन फिर भी कुछ ऐसे आइडिया होते हैं जो कि समान रेख वाले सेंटेंसेस को, अ, शो करते हैं, तो इस-, उनको जोड़ने के लिए फिर कंजक्टिव एडवर्ब्स काम में ली जाती है। एग्जाम्पल पढ़ते हैं अपन। देखिए, Jack kept talking in class, therefore he got in trouble. Jack क्या करता था, क्लास में काफ़ी बोलता रहता था, इसीलिए ही गॉट इन ट्रबल्स। दोनों सेंटेंस अपना सिंगल अपने स्थान पे अर्थ देते हैं। दोनों को जोड़ोगे तो कुछ और इन्फॉर्मेशन मिलेगी, अलग-अलग पढ़ोगे तो और इन्फॉर्मेशन मिलेगी। देयरफॉर यहाँ पे काम कर रही है कंजक्टिव एडवर्ब का। She went into the store, वो स्टोर में गई। हाउएवर फिर भी she didn't find anything she wanted to buy. वो स्टोर का मतलब दुकान वगैरह, कोई शॉप हो गई, कोई मॉल हो गया, वहाँ पे गई, फिर भी उसको वो चीज़ नहीं मिली जो वो खरीदना चाहती थी, ठीक है। तो हाउएवर यहाँ पे एक कंजक्टिव एडवर्ब है। I like you a lot, मैं तुम्हें बहुत पसंद करता हूँ, ठीक है। इनफैक्ट सच बात तो ये है, I think we should be best friend. मुझे तो लगता है सच तो ये है कि हमें क्या बनने चाहिए, अच्छे फ्रेंड बन जाना चाहिए। Your dog got into my yard, तुम्हारा कुत्ता है वो मेरे आँगन में आ गया, ठीक है, चला गया। इन एडिशन इसके अलावा ही डग अप माई पेटनीस, ठीक है, उसने जगह वगैरह भी खोद दी।
जो पेट्स के रहने की कोई जगह होती है उसको खोद दी। थोड़ी डिफरेंट टर्म है। You are my friend, तुम मेरे दोस्त हो। Nevertheless, nonetheless, I feel like you are taking advantage of me. वैसे तो तुम मेरे दोस्त हो, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि शायद तुम मेरा एडवांटेज उठा रहे हो, मेरा फ़ायदा उठा रहे हो। ननदलेस, तुम मेरे फ्रेंड हो, फिर भी मुझे लगता है कि तुम मेरा फ़ायदा उठा रहे हो। My car payments are high, मेरे कार के पेमेंट्स काफ़ी ऊंचे हैं। ऑन द अदर हैंड, दूसरी तरफ, I really enjoy driving such a nice vehicle. दूसरी तरफ मुझे ये चलाना भी पसंद। देखो ये कॉन्ट्रास्ट पैदा कर रहा है। कार के एक्सपेंस बहुत हाई होना तो अच्छी कारें चलाने का अपने को मौका नहीं मिलता, उसका मन तो करता चला नहीं पाता है, लेकिन ये कहता है कि वैसे तो एक्सपेंसेस बहुत ऊपर है, फिर भी मुझे अच्छी कारें चलाना एंजॉय करना, मैं एंजॉय करता हूँ, अच्छा लगता है। तो ऑन द अदर हैंड ये कंजक्टिव एडवर्ब हुई। You need to put more effort into your work, otherwise you won't get a passing grade. तुम्हें काफ़ी एफर्ट डालने पड़ेंगे, अन्यथा ऐसा होगा कि तुम्हें पासिंग ग्रेड भी नहीं मिलेंगे। अदरवाइज अन्यथा। सब चीज़ों में कॉमन क्या है कि देखो कोलन आ रहा है, सॉरी सेमी कोलन आ रहा है, सेमी कोलन आ रहा है, सेमी कोलन है, सेमी कोलन है, इसमें भी सेमी कोलन है, इसमें भी सेमी कोलन है और इसमें भी सेमी कोलन है। ठीक है, फिर उसके बाद में आपको मिल जाएगी क्या, कंजक्टिव एडवर्ब मिल जाएगी, और उस कंजक्टिव एडवर्ब के बाद में आपको कोमा भी मिल जाएगी। यही इसकी खास बात है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब Conjunctions के आ, कुछ बेसिक रूल हैं वो पढ़ लेते हैं अपन। एकदम इस टॉपिक के एंड की तरफ चल रहे हैं। There are a few important rules, rules for using conjunction. Remember them and you will find that your writing flows better. ठीक है, कुछ कंजक्शन के इम्पोर्टेंट रूल है, उसको अपने को रिमेंबर कर लेना चाहिए, मेमोराइज कर लेना चाहिए, उनको अच्छे से समझ लेने चाहिए ताकि अपना जो राइटिंग फ्लो हो वो बेटर तरीके से चले। इसके अलावा देखो, Conjunctions are for connecting thoughts. अगर एक तरफ देखें तो Conjunctions को काम में लिया जाता है विचारों को, एक्शंस को, आइडियाज़ को जोड़ने के लिए। दूसरी तरफ अगर आप ग्रामेटिकल टर्म्स की तरफ चलोगे तो आपको पता चलेगा कि Conjunctions किसको जोड़ते हैं। Conjunctions नाउन्स को जोड़ते हैं, क्लोजेज को जोड़ते हैं और parts of other parts of speech है उनको जोड़ते हैं। जैसे देखो, Mary went to the supermarket and bought oranges. ठीक है, तो एक तरफ से देखोगे तो आइडिया को जोड़ रहा है, एक्शंस को जोड़ रहा है। मार्केट गई, ऑरेंज खरीदे, मार्केट जाना अलग एक्शन है, ऑरेंज खरीदना अलग एक्शन है, इन दोनों को जोड़ा किसने, किसने जोड़ा? उन दोनों को जोड़ा एंड ने। एंड क्या हुआ? कंजक्शन हुआ। ये तो आप सोचोगे तो ये हो गया आपके कंजक्शन के पॉइंट ऑफ व्यू से सोचोगे। आप ग्रामेटिकल पॉइंट ऑफ व्यू से सोचो, supermarket is a noun, oranges is a noun, ठीक है, ऐसे ही go is a verb and buy is a verb. तो देखो ना, नाउन को जोड़ा, वर्ब को जोड़ा, तो ये काम किसका है? Conjunctions का। आगे चलते हैं। Conjunctions are useful for making lists. Conjunctions are useful for making list. Conjunction किस काम में आते हैं? लिस्ट बनाने में काम आते हैं। जैसे एक सेंटेंस के अंदर अपने को, अ, लिस्टिंग करनी हो, वी मेड पैनकेक्स, हमने क्या बनाए? पैनकेक्स बनाए। हमने क्या बनाए? एग्स बनाए and coffee for, uh, for breakfast, breakfast के लिए कॉफ़ी बनाई। तो देखो लिस्ट बना ली ना मैंने, क्या क्या बनाए? पैनकेक बनाए, एग बनाए, कॉफ़ी बनाई। ये लिस्टिंग करने में भी काम आते हैं। और लास्ट जो पॉइंट है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, कंजक्शन का बहुत ही इंपॉर्टेंट रूल है, वो ये है, व्हेन यूजिंग Conjunctions, Conjunctions को काम में लेते टाइम मेक श्योर, ये श्योर कर लें कि Conjunctions को जो अपन सेंटेंस में काम कर, काम में ले रहे हैं उनके सारे पार्ट्स एक दूसरे को एग्री करते हो। कैसे? I work busily and yet I am careful. मैं काम करते वक्त काफ़ी बिजी रहता हूँ, येट I am careful, फिर भी मैं केयरफुल हूँ। समझ में आती बात, समझ में तो आ रही है, लेकिन सेंटेंस के जो पार्ट हैं वो एक दूसरे को एग्री नहीं कर रहे। कैसे? कि इस सेंटेंस में बिजीली के समान वर्ड है केयरफुल, जो कि समान है नहीं। बिजीली एक एडवर्ब है, केयरफुल एक एडजेक्टिव है, ठीक है। एक एडवर्ब और एक एडजेक्टिव को आप एक कंजक्शन से नहीं जोड़ सकते, ठीक है। इसके बजाय I work busily but carefully या येट केयरफुली, अगर आप ऐसे काम में लेते हो तो ये करेक्ट है, ठीक है। ये चीज़ अपने को समझ में आ जानी चाहिए। तो आज ये जो टॉपिक है इसके अंदर अपन ने, अ, कुछ बेसिक सी बातें पढ़ी। हमने ये पढ़ा कि Conjunctions क्या होते हैं, ठीक है। Conjunctions phrases, words, clauses, sentences को जोड़ने में काम में लिए जाते हैं। उसके बाद में ज़रूरत क्यों पड़ती है, जो छोटे से सिंपल सेंटेंस हो उनको कॉम्प्लेक्स आइडिया में कन्वर्ट करना हो, Conjunctions काम में लिए जाते हैं। इससे अपनी राइटिंग और स्पीकिंग दोनों बेटर होते हैं, ठीक है। उसके बाद में कितने प्रकार के Conjunctions होते हैं, तीन पर, चार प्रकार के हो गए, वैसे तो तीन है, चौथी एक अलग कैटेगरी मैंने बना दी है इसमें, कोऑर्डिनेटिंग, सबऑर्डिनेटिंग, कोरिलेटिव और कंजक्टिव एडवर्ब्स, ठीक है। उसके अलावा बाद में अपन कोऑर्डिनेटिंग पढ़ा, कोऑर्डिनेटिंग में सात Conjunctions आते हैं, उनका एक्रोनिम फैन बॉयज़ है। खास बात क्या है, same grammatical, equal grammatical rank के सेंटेंसेस को जोड़ते हैं। ऐसे ही आप आगे चलोगे तो सबऑर्डिनेटिंग कंजक्शन, इसकी खास बात क्या है कि ये एक डिपेंडेंट क्लोज को एक इंडिपेंडेंट क्लोज से जोड़ता है। एक वाक्य अपने आप में कंप्लीट है, दूसरा वाक्य अपने आप में कंप्लीट नहीं है मीनिंग देने में। जब वो पहले वाले सेंटेंस के साथ में आएगा तब कंप्लीट मीनिंग निकलेगा। इसके बाद में अपन ने कोरिलेटिव कंजक्शन पढ़े, बहुत आसान कंजक्शन थे, ये जोड़े में काम में लिए जाते हैं, ठीक है। जोड़ा भी ऐसा जिसका एक पार्ट सेंटेंस में अलग जगह आएगा, दूसरा पार्ट सेंटेंस में अलग जगह आएगा, ठीक है। उसके बाद में कंजक्टिव एडवर्ब, ये बिल्कुल अपने कोऑर्डिनेटिंग कंजक्शन के जैसे ही होती है, थोड़ा सा फ़र्क होता है, इनके पहले सेमी कोलन आती है, उसके बाद में कोमा आ जाती है, ठीक है। उसके बाद में कंजक्शन के कुछ रूल पढ़े। सबसे खास जो रूल था वो ये था कि कंजक्शन जब आप काम में ले रहे हो तो दोनों पार्ट्स एक दूसरे को, कंजक्शन के पहले वाला पार्ट और कंजक्शन के बाद वाला पार्ट एक दूसरे को ग्रामेटिकली एग्री करने चाहिए, ठीक है। तो ये सार था अपने कंजक्शन का, बेसिक टॉपिक था। ज़्यादा डिटेल में पढ़ना हो तो अपने को इसके लिए अलग क्लासेस बनानी पड़ेगी। ये एक बेसिक बाई कि जब मैं इसको पढ़ा रहा हूँ, पार्ट्स ऑफ स्पीच पढ़ा रहा हूँ, जब मैंने बाकी पार्ट्स ऑफ स्पीच पढ़ाए हैं वैसे इस सेंटेंस को पढ़ा है कि अपने को एक कंजक्शन का बेस बेसिक पता होना चाहिए, जो नॉर्मल नॉलेज है कम से कम वो होना चाहिए। अपन इसको कंपटीशन वाइज नहीं पढ़ रहे कि भाई अभी इसको डिटेल में अपन सेंटेंसेस को सॉल्व करें, फिर अपन उनमें एरर फाइंडिंग करें, वो भी सेंटेंस, वो भी जो लेक्चर्स है I will upload them, but अभी इनको अपलोड अपलोड करने का टाइम नहीं है क्योंकि अभी अपने को बेसिक समझना बहुत ज़रूरी है। एक बार बेसिक्स क्लियर हो गए तो अपन थोड़ा एडवांस फॉर्म में भी चलेंगे। तो आज के लिए बस इतना ही, कंजक्शन टॉपिक इसी के साथ ख़त्म होता है। लास्ट में मैं फिर से बोलता हूँ, इस चैनल को जो कि brilliant academy unique education जो मेरा यूट्यूब चैनल है, जिसके थ्रू मैं ऐसे जो इन्फॉर्मेशन वाले ये जो ऐसे नॉलेजेबल जो वीडियोस है जो मैं अपलोड करता हूँ अलग-अलग फॉर्म में, अलग-अलग फॉर्मेट में, मैं चाहता हूँ कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन भी दबाएं, इसको मैक्सिमम लोगों के पास शेयर करें ताकि उनको भी बेनिफिट मिल सके। इसको लाइक करें और इसको सब्सक्राइब बोल चुका हूँ मैं, लाइक करें, शेयर करें। कोई आपका सुझाव हो, कोई आपका क्वेश्चन हो तो कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट भी करें। धन्यवाद।